मूवी के स्टार्ट में डैग नामी एक लड़के और एक लड़की लॉरालाई को भागते हुए दिखाया जाता है। इन दोनों पर vampires और zombies ने हमला किया था और अब वो इन्हें मारने के लिए इनके पीछे लगे हुए हैं। डैग और लॉरालाई भागते भागते एक घर में पहुंचकर खुद को छुपा लेते हैं, लेकिन vampires यहाँ पहुंचकर घर की विंडोज तोड़कर अंदर आ जाते हैं और दोनों को मारने के लिए उन पर हमला कर देते हैं। सीन्स एक दिन पहले पर शिफ्ट होते हैं, जिसमें हमें एक स्कूल दिखाया जाता है, जहाँ इंसान zombies और vampires इकट्ठे ही पढ़ते हैं। इस टाउन में vampires सबसे ज़्यादा ताकतवर समझे जाते हैं, जिसके बाद zombies की पावर ज़्यादा थी और आखिर में इंसान थे, जिनको vampires और zombies दोनों से ही हमेशा खतरा रहता था, क्योंकि इंसानों के लिए इनका मुकाबला करना बहुत मुश्किल था। स्कूल में मिलान नामी एक vampire एक लड़की पेट्रा से बात करता है और उसे रात को होने वाली vampire पार्टी में आने के लिए इनवाइट करता है। पेट्रा कभी vampires पार्टी में नहीं गई थी, इसीलिए वो पहले तो मना कर देती है, लेकिन मिलान उसे ये कहकर मना लेता है कि वो उसे पसंद करता है और उसके बगैर वो खुद भी पार्टी में नहीं जाएगा, जिस पर पेट्रा मान जाती है। यही एक लड़का नेड पेट्रा से बात करने आता है तो मिलान अपने दोस्त के साथ मिलकर नेड पर हमला कर देता है, जिसके बाद नेड खेलर नामी एक vampire से अपने ग्रेड्स के बारे में बात करता है कि उसे इतनी मेहनत के बाद भी लास्ट ग्रेड दिया जाता है और vampires को अच्छे ग्रेड्स मिलते हैं। नेड इसीलिए परेशान था क्योंकि वो स्कूल का सबसे ज़हीन और समझदार इंसानी बच्चा था। सीन्स डैग पर शिफ्ट होते हैं, जो प्लेग्राउंड में खेल रहा था कि उसकी नज़र लॉरालाई पर पड़ती है। डैग लॉरालाई को बहुत ज़्यादा पसंद करता था तो वो उसे इम्प्रेस करने के लिए बहुत ज़ोर से बॉल फेंकता है, जो उड़ती हुई नेड के भाई को लग जाती है और उसका सर बुरी तरह से जख्मी हो जाता है, जिस पर उन्हें लोहे की रॉड्स लगाना पड़ती हैं। रात के वक्त पेट्रा मिलान के साथ पार्टी में चली जाती है, जहां मिलान उससे काफी क्लोज होने के बाद उसे काटने लगता है, लेकिन पेट्रा मना कर देती है। तो मिलान उसे अपने प्यार की बातों में फंसाता है कि पेट्रा बहुत ही खूबसूरत लड़की है और मिलान ने ऐसी लड़की पहले कभी नहीं देखी और वो हमेशा पेट्रा के साथ रहना चाहता है, जिस पर पेट्रा vampire बनने के लिए तैयार हो जाती है। अगली सुबह पेट्रा की आंख खुलती है तो उसकी गर्दन पर दांतों के निशान थे और वो एक vampire में बदल चुकी थी। पेट्रा मिलान से कांटेक्ट करने की कोशिश करती है, लेकिन वो उससे कोई राब्ता नहीं करता, यानी कि पेट्रा को इस्तेमाल करने के बाद वो उसे छोड़कर जा चुका था। पेट्रा को बहुत ज़्यादा रोना आता है कि उसने मिलान पर इतनी जल्दी यकीन किया, लेकिन vampire कभी इंसान के सच्चे दोस्त नहीं हो सकते। दूसरी तरफ़ नेड अपने घर जाता है, जहां उसकी अपने ब्रदर से इस बात पर लड़ाई हो जाती है कि नेड उसकी तरह एक प्लेयर नहीं है और सिर्फ़ स्टडी करने में लगा रहता है, जिसका नेड को कोई फ़ायदा भी नहीं होता। इस बात पर उसके फादर उसे लड़ने से मना करते हैं तो नेड चुप करने के बजाय उल्टा अपने फादर के साथ भी लड़ने लग जाता है, जिस पर उसके फादर उसे घर से निकाल देते हैं। नेड उदास और परेशान होकर zombies के एक घर में जाता है और वहाँ एक लड़की को अपनी बातों में लगाकर पाँव पर कटवा लेता है, जिसके बाद नेड भी एक zombie में बदल जाता है। नेड zombie इसलिए बना था क्योंकि zombies के पास फीलिंग्स नहीं थी और ना उन्हें कुछ महसूस होता था। नेड फिर इसी लड़की की फैमिली के साथ मिलकर इंसानी ब्रेन खाने लग जाता है कि अचानक यहाँ एक एलियन शिप आता है, जिसे देखने के बाद इंसानों और vampires के दरमियान एक बहुत बड़ी मीटिंग होती है। vampires समझते हैं कि इंसानों ने इन एलियंस को बुलाया है ताकि वो इनके साथ मिलकर vampires को मार सकें और इंसान ये समझते हैं कि vampires ने एलियंस को बुलाया है ताकि उनके साथ मिलकर वो इंसानों को खत्म करके पूरे टाउन पर अपना कब्जा कर लें। इस बात पर इंसानों और vampires के दरमियान लड़ाई शुरू हो जाती है और वो एक दूसरे पर हमला कर देते हैं। यही zombies भी इस लड़ाई में शामिल हो जाते हैं। ये सब मिलकर एक दूसरे को इतने बुरे तरीके से मारते हैं और ये भी ध्यान नहीं रखते कि मरने वाला उनका कोई रिश्तेदार है या दोस्त है। दूसरी तरफ पेट्रा मिलान को ढूंढने के बाद उससे बात करती है कि मिलान ने उसके साथ धोखा क्यों किया, जिस पर मिलान पेट्रा की इंसल्ट करने के बाद वहाँ से जाने लगता है कि पेट्रा गुस्से से मिलान पर हमला कर देती है, जिस पर मिलान पेट्रा को उठाकर एक गाड़ी के शीशों में मार देता है और डैग लॉरालाई को अपने घर ले गया था, जहाँ वो उसके साथ मजे करने की कोशिश कर रहा था कि अचानक उनके कमरे में vampires आ जाते हैं, यानी कि vampires ने इंसानों के घरों पर भी हमला कर दिया था। डैग और लॉरालाई दोनों विंडो से कूदकर बाहर की तरफ भागते हैं और ये वही सीन है जो हमें मूवी की शुरुआत में दिखाया गया था। दोनों भागते भागते एक घर में जाकर छुप जाते हैं, लेकिन यहाँ भी vampires और zombies विंडोज तोड़कर अंदर आ जाते हैं। इनके साथ नेड भी मौजूद था। नेड बाकी zombies को डैग और पेट्रा पर हमला करने का ऑर्डर देता है और दोनों बहुत मुश्किल से zombies को मारते हुए अपनी जान बचाते हैं। पेट्रा भी यहीं मौजूद थी, जो समझती है कि शायद मिलान ने लॉरालाई की वजह से उसे छोड़ा है, जबकि लॉरालाई और मिलान की कोई दोस्त नहीं थी, ये सिर्फ पेट्रा का ख्याल था। तो पेट्रा गुस्से में लॉरालाई को काट लेती है। डैग एक vampire को रॉड से मारने के बाद पेट्रा को मारने ही लगता है कि नेड पेट्रा को बचाते हुए डैग को दूर फेंक देता है। लड़ाई ऐसे ही चलती रहती है और एक एक करके सब vampires और zombies मारे जाते हैं। यहाँ सिर्फ नेड, डैग और पेट्रा बचे थे। इससे पहले कि ये तीनों एक दूसरे पर हमला करते, यहाँ उन्हें एक एलियन शिप उतरता हुआ नजर आता है, जिसे देखकर वो बहुत ज्यादा हैरान होते हैं क्योंकि उसके अंदर से अजीब अजीब किस्म के एलियंस निकलकर सबको पकड़ पकड़ कर गायब कर रहे थे। एलियन से बचने के लिए तीनों घर के बेसमेंट में जाते हैं, लेकिन इसका दरवाजा लॉक था और अंदर डैग के एक टीचर का बेटा स्टुअर्ट मौजूद था। डैग स्टुअर्ट को यकीन दिलाता है कि उनके साथ कोई एलियन नहीं है, तो उन्हें छुपने के लिए अंदर आने दिया जाए। स्टुअर्ट दरवाजा खोल देता है और तीनों अंदर चले जाते हैं। डैग अंदर से एलियंस को देखने लगता है कि पीटर और नेड स्टुअर्ट को उसकी मदर को मारकर खाने लग जाते हैं क्योंकि उन्हें भूख लग रही थी।
जिसके बाद डैग उन्हें अपने साथ घर चलने को कहता है ताकि वो अपने पेरेंट्स को देख सकें कि वो किस हाल में है। लेकिन पेट्रा ये कहकर जाने से मना कर देती है कि उसे बहुत भूख लगी है और वो यहीं रहकर स्टुअर्ट को खाती रहेगी, जिस पर डैग उन्हें मशवरा देता है कि वो स्कूल के रास्ते से जाएँगे, जहाँ पेट्रा को ब्लड मिल जाएगा। अभी वो जाने ही लगे थे कि aliens बेसमेंट में पहुंचकर इसका दरवाज़ा तोड़ने की कोशिश करने लग जाते हैं तो वो तीनों पिछले रास्ते से बाहर निकल जाते हैं और निकलते साथ धूप की वजह से पेट्रा की बॉडी जलने लगती है। तो डैग अपने सारे कपड़े उतार कर पेट्रा को पहना देता है और वो नेड के साथ स्कूल चली जाती है। डैग भी एलियन से बचता हुआ स्कूल पहुँच जाता है, जहाँ डैग उन्हें बताता है कि उसने कपड़े नहीं पहने हुए, जिस वजह से aliens उसे नहीं देख पाएँगे और न ही उस पर हमला कर सकेंगे। फिर तीनों अपने अपने कपड़े उतार देते हैं ताकि aliens उन्हें ना देख सकें और डैग के घर पर चले जाते हैं, जहाँ उसके पेरेंट्स मौजूद नहीं थे। डैग बहुत परेशान होता है कि अचानक एक एलियन यहाँ पहुँचकर नेड पर हमला कर देता है और डैग नेड को बचाने की कोशिश करता है कि aliens नेड को छोड़कर डैग पर हमला करते हैं। तो नेड डैग के आगे आकर उसे बचा लेता है। पेट्रा एलियन को एक कुल्हाड़ी से मारती है तो एलियन जल्दी से नेड को पकड़कर वहाँ से गायब हो जाता है, जिसके बाद डैग को बहुत ज़्यादा दुख होता है कि नेड उसे बचाता हुआ खुद मर गया कि अचानक नेड यहाँ दोबारा आ जाता है। अब नेड का कहना ये था कि aliens लोगों को मार नहीं रहे, बल्कि सबको गायब करके एक जगह पर इकट्ठा कर रहे हैं, जिस पर डैग को हौसला होता है कि उसके पेरेंट्स मरे नहीं हैं। नेड उन्हें बताता है कि एलियन से बचने का एक ही रास्ता है कि उन्हें वो चीज़ दे दी जाए जिसे लेने वो स्पेस से ज़मीन पर आए हैं और aliens को ऐसा केमिकल चाहिए था जिसका टेस्ट गोश्त जैसा हो और ये केमिकल रिक नामी आदमी की फैक्ट्री में बनता है। तीनों ये पता करवाने के बाद रिक के पास उसकी लैब में जाते हैं। पेट्रा और डैग रिक को सारी बात बताते हैं कि लड़ाई कहाँ से शुरू हुई और लड़ाई तभी खत्म होगी जब aliens यहाँ से वापस चले जाएँगे, वरना सब एक दूसरे को मार मार कर खत्म कर देंगे। इसलिए उन्हें aliens को देने के लिए वो केमिकल चाहिए। लेकिन रिक इनकी किसी बात पर यकीन नहीं करता कि तभी उन्हें दूसरी साइड से रिक की गर्लफ्रेंड की चीखों की आवाज़ें सुनाई देती हैं। तीनों भागकर उस तरफ़ जाते हैं तो नेड उस लड़की को मारकर खा रहा था, जिस पर रिक को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो उन्हें लैब से निकाल देता है। अब तीनों के पास कोई रास्ता नहीं बचा था तो वो फैसला करते हैं कि उन्हें एलियन से छुपने के बजाय उनके सामने जाकर उनका मुकाबला करना चाहिए। लेकिन जैसे ही वो तीनों उनके पास जाते हैं तो aliens उन्हें भी वहाँ से गायब करके उसी जगह पहुँचा देते हैं जहाँ बाकी सारे लोग मौजूद थे। नेड देखता है कि उसकी पूरी फैमिली zombies में बदल चुकी है और उसके डैड नेड को बताते हैं कि वो उससे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, जिस पर नेड बहुत ज़्यादा खुश होता है और डैड को हग कर लेता है, जबकि डैड के पेरेंट्स भी बिल्कुल ठीक हालत में यहाँ मौजूद थे। डैग लॉरालाई को भी देखता है, जो मरी नहीं थी, बल्कि पेट्रा के काटने के बाद vampire में बदल गई थी और ये देखकर पेट्रा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। अब एलियंस ने vampire, zombies और इंसानों को अलहदा अलहदा कैद करके रखा था ताकि वो आपस में लड़ाई ना कर सकें। डैग नेड को याद दिलाता है कि उसने बचपन में स्कूल का पूरा सिस्टम हैक कर लिया था तो अब भी उसे कुछ करना चाहिए ताकि उनकी जेल का दरवाज़ा खुल सके। लेकिन नेड zombie होने की वजह से ऐसा कुछ नहीं कर पाता। अब इस बड़े से कमरे के दरवाजे को खोलने का एक ही रास्ता था कि दरवाज़ा तोड़ दिया जाए। यही zombies, vampires और इंसान दोबारा लड़ने की कोशिश शुरू कर देते हैं, जिस पर डैग उन्हें समझाता है कि ऐसे वो एक दूसरे को ही मार देंगे तो उन्हें चाहिए कि वो सब मिलकर aliens का मुकाबला करें। फिर सब इकट्ठे एक दफ़ा ही दरवाजे को हिट करते हैं तो दरवाज़ा टूट जाता है और सब लोग आज़ाद हो जाते हैं। अब डैग के कहने पर सब रिक की लैब की तरफ़ भागते हैं, जहां रिक एक गन से उन पर शूट करना शुरू कर देता है। डैग रिक को बहुत ज़्यादा समझाता है कि उसे वो केमिकल दे दिया जाए, जिस पर रिक मान जाता है। अब aliens यहाँ पहुँचते हैं तो केमिकल टब को देखकर उनकी बॉडी से छोटे छोटे व्हाइट कलर के aliens निकलकर उस केमिकल टब में कूद जाते हैं और अचानक सब aliens गायब हो जाते हैं और इनकी जगह पर एक बहुत बड़ा व्हाइट कलर का एलियन बन जाता है, जो पहले तो लोगों को शुक्रिया कहता है कि उन्होंने उसे ये केमिकल दिया और बाद में बताने लग जाता है कि वो किसी का नुकसान नहीं करना चाहता था और ना उसने किसी को मारा है, बल्कि यहाँ के रहने वाले खुद ही एक दूसरे को मार रहे थे और उसकी पावर इन सबसे ज़्यादा है, जिस पर लोगों को गुस्सा आता है और वो एलियन पर हमला कर देते हैं। एलियन का साइज़ बहुत बड़ा था तो वो सबको पकड़ पकड़ कर बहुत बुरे तरीके से मारने लग जाता है। पेट्रा के साथ होने की वजह से डैग पर मिलान का दोस्त हमला कर देता है और उसे इतने बुरे तरीके से मारता है कि डैग का दिल बंद होने वाला हो जाता है कि अचानक वो एक वुल्फ में बदल जाता है। यानी कि डैग इंसान नहीं बल्कि एक वुल्फ था और उस vampire को पकड़कर मार देता है और मिलान भी एक चीज़ में लगने के बाद मर जाते हैं। इसके बाद डैग एलियन पर एक केमिकल स्प्रे करना शुरू कर देता है और बाकी सबको भी ऐसा करने को कहता है। इस केमिकल का फ़ायदा ये होता है कि मीट वाले केमिकल का एलियन की बॉडी से असर खत्म हो जाता है और वो एक बहुत ही छोटे से एलियन में बदल जाता है। सब इस एलियन को पकड़ने की कोशिश करते हैं तो एलियन अपनी जान बचाकर अपने स्पेसशिप में पहुँच जाता है और जाते जाते इन सब पर एक एटम बॉम्ब फेंक देता है। लेकिन बॉम्ब के नीचे गिरने से पहले नेड इस बॉम्ब को कैच कर लेता है और डैग बॉम्ब को पकड़कर दोबारा आसमान की तरफ़ एलियन के शिप पर फेंक देता है, जिस वजह से शिप के साथ साथ एलियन भी जलकर खत्म हो जाता है। इसके बाद टाउन में सबके दरमियान लड़ाई खत्म हो जाती है और सब पहले की तरह नॉर्मल हो जाता है, जहां सब बहुत ज़्यादा खुश थे। Zombie बनने के बाद नेड की अपने ब्रदर के साथ दोस्ती हो जाती है और डैग पेट्रा का बॉयफ्रेंड बन जाता है। इस तरह मूवी की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। Thank you for watching.